आज मैं आपको शिकाँगा कि रीवर स्लाइट का बल्प यह से चेंज करें मेरा 1 रीवर स्लाइट का बल्प कि फ्यूस हो गया तो आपको दिख रहा हुआ सबसे पहले आपको दूद्ये दो फोलना पड़ेंगे एक ये नीचे वाला इस फटाफ़ फटाफट फोल लेते यह दोनों इस्विश्व मैंने खोल लिया है कि यह भी खुल एक तो बसके बाद आपको पीचे से यह कवर खुलना यह फुल रहा है उसके बाद एक स्कूरू रहता है यह स्कूरू है यह स्कूरू खोली है मैंने यह स्कूरू खोली है अब लाइट के लिए आपको यह वाला इसको ऐसे घुमाना पड़ेगा इसे करके घुमाना पड़ेगा यह भारा आगया दो अब अब यह फिर सोचुका है आपको यह नया कहीं भी पार्ट की दुबान पर खरीद लेना दसे रेकिए बीजुरू कर तक आएगा यह पालब ली आया है मैं आपको दिखाएता हूं करें इसको फिट करेंगे इसमें यह होल्डर यह इसा लग जाएगा कि यह ने मैंने यह लगा दी है अब में रिवस गेर डाल के आगा हूं यह शालू हो जाएगा रिवस लाइट बन इसको जैसे निकाला वैसे इसको फिट करेंगे बल्ब लग चुका है अब इसको जैसे निकाला था वैसे इसको फिट कर देंगे अब इसमें शुरू कर देंगे है कि अब फ्रेंड अपनी दोनों लाइट चालू हो चुकी है आप देख लेजिए इसी तर आप घर पे भी अपना रिवस लाइट बलब या इंडिकेटर बलब चेंज कर सकते हैं तो अच्छी लगे तो लाइट और सब्सक्राइब करें